फ्रेंड्स आइए चलते हैं हम अब अक्षय कुमार सर के घर पे। तो फ्रेंड्स अगर मैं बताऊँ तो ये जूहू मतलब बीच के किनारे अगर देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा सेलिब्रिटीज़ यहाँ रहते हैं, जैसे अमिताभ बच्चन सर हो गए, अक्षय सर हो गए, ऋतिक रोशन सर हो गए, या फिर सुनील सु, सुनील शेट्टी, शिल्पा शेट्टी, रानी मुखर्जी, मतलब ज़्यादातर सेलिब्रिटीज़ के घर यहीं पे आपको मिलेंगे फ्रेंड। बट क्या है अभी इस वीडियो में सभी को कैप्चर करना बहुत ही मुश्किल है फ्रेंड, नहीं तो ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो फ्रेंड मैं नेक्स्ट वीडियो अगर नेक्स्ट वीडियो आप अगर नेक्स्ट वीडियो आपको देखना है, आप चाहते हैं कि हम सेलिब्रिटीज़ का घर दिखाएं आपको, तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, हम आपको सेलिब्रिटीज़ के घर ज़रूर दिखाएंगे। तो फ्रेंड देख सकते हैं काफ़ी ज़बरदस्त बड़े बड़े बिल्डिंग्स प्लॉट्स बनाए गए हैं फ्रेंड। बीच पे बीच पे ना सुबह सुबह आप आते हैं ना तो आपको एकदम फ्रेश एयर, फुल इंजॉयमेंट होता है फ्रेंड्स आपका। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इवनिंग और मॉर्निंग में वॉकिंग, साइकिलिंग, रनिंग फ्रेंड्स करने आते रहते हैं। और ख़ास करके फ्रेंड यहाँ सैटरडे संडे को तो काफ़ी सेलिब्रिटीज़ भी जो है, मतलब अक्षय कुमार हो गए या फिर शिल्पा शेट्टी, वो इधर वॉकिंग करने बीच पे आते जाते रहते हैं। तो फ्रेंड्स आप भी सैटरडे या संडे को इधर ज़रूर आइएगा, क्या मालूम अगर आपकी किस्मत अच्छी होगी तो आप सेलिब्रिटीज़ से मिल सकते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स एक बार जुहू बीच पे ज़रूर आइएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। और फ्रेंड्स अभी खा आप ख़ास बात यह है, अगर आप जुहू बीच पे आना चाहते हैं तो कैसे आ सकते हैं। तो फ्रेंड्स आप वेस्टर्न लाइन में जहाँ कहीं भी रहते हैं वहाँ से आप या अंधेरी स्टेशन से बस पकड़ के भी यहाँ आ सकते हैं, और या फिर विले पार्ले स्टेशन से उतर के भी आप आ सकते हैं फ्रेंड्स, आपको काफ़ी मज़ा आने वाला है। तो फ्रेंड्स भी I think मुझे तो बोलूँगा फ्रेंड विले पार्ले से आते हैं तो आपको काफ़ी बेटर पड़ेगा। अगर विले पार्ले से तकरीबन दो किलोमीटर की दूरी पे है फ्रेंड्स ये। अगर आप पैदल चल के आते हैं तो आपको पैदल चल के आएंगे तो तकरीबन आपको बीस मिनट लगेगा, बीस से पच्चीस मिनट। या फिर रिक्शे से आते हैं तो रिक्शे का तो से मतलब शेयरिंग लगेगा फ्रेंड्स, बीस तीस रुपया लेता है, आपको यहाँ छोड़ देगा। तो फ्रेंड्स जैसा you depend कि आपको कैसा अच्छा लगता है, आप कैसा आना चाहते हैं। तो फ्रेंड्स आइए चलते हैं अब हम अक्षय कुमार सर का घर देखने, तो आइए चलते हैं। अरे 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 सही है ब्रो, चलो पलटू। सो गाइस जैसा कि आप देख रहे हैं, देखिए हमारा जो ट्रैक्टर है और हमारे यूनियन लीडर्स के मतलब वर्कर्स है, तो फ्रेंड्स मैं चाहूँगा अगर आप बीच पे आए कुछ भी खाए पिए तो यहाँ गंदगी ना फैलाए, आप स्वच्छ रखें, स्वच्छ स्वच्छ भारत रहेगा तभी हमारा भारत देश आगे बढ़ेगा। फ्रेंड देखिए काफ़ी मेहनत करके इधर साफ़ सफाई की जा रही है फ्रेंड। तो फ्रेंड्स आप यहाँ थोड़ा साफ़ सफाई रखें ताकि इन्हें भी थोड़ा मतलब हमारे देश को साफ़ रखेंगे तो फ्रेंड्स काफ़ी अच्छा रहेगा। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को देखते रहिए। चलिए हम आपको अक्षय कुमार सर के घर पे लेके चलते हैं, तो आइए चलते हैं। तो गाइस फाइनली देखिए हम अक्षय कुमार सर के घर पे पहुंच चुके हैं। ये देखिए आप जो मेरे पीछे देख सकते हैं, ये जो बिल्डिंग आपको सामने दिख रही है ये पूरा अक्षय सर अक्षय कुमार सर का घर है। गाइस ये क्या हम बीच के किनारे तो आप देख सकते हैं चारों तरफ बड़े बड़े नारियल के लंबे लंबे पेड़ों से ये घिरा हुआ है। और यहाँ देखिए ऊंची ऊंची दीवारें भी बनी गई बनाई गई है ताकि कोई मतलब अंदर ना घुस सके फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ये गेट पहले देखिए इसके बाजू से गेट दिया गया, ये गेट पहले खुला रहता था पर अभी बंद है। तो फ्रेंड यहाँ से आप अगर ये गेट से जाएंगे तो सामने ही आपको मतलब एंट्री गेट दिखेगा अक्षय कुमार सर के घर का। बट ये आपको मैं बीच के इधर से व्यूज़ दिखा रहा हूँ। देखिए ये जो आप फ्लैट प्लॉट देख सकते हैं ये इसी में से अक्षय कुमार सर रहते हैं। और सर फ्रेंड्स ये अक्षय कुमार सर के घर का नाम प्राइम बीच है जो कि जुहू बीच पे स्थित है। देखिए आप देख सकते हैं, देखिए काफ़ी मैं आपको पूरा घुमा के दिखाता हूँ, देखिए बहुत ही ज़बरदस्त है। और फ्रेंड मैं इसकी मतलब अक्षय कुमार सर इस घर में रहते हैं, इसके इसमें मतलब उनके पहले उनका सफ़र कैसा रहा मैं ये बताता हूँ फ्रेंड। आप ये जो देख सकते हैं जो दीवारें ऊंची ऊंची, इस दीवार पे दीवार पे फ्रेंड्स वो एक समय mumbai में जब आए थे तो उनके पास कुछ नहीं था और वो इधर पे आए थे, वह इस दीवार पे बैठ के फ़ोटो शूट कर रहे थे, सेल्फी ले रहे थे। तो यहाँ के जो सिक्योरिटी गार्ड थे उन्होंने उनको मार के भगा दिया, बोला यहाँ फ़ोटोज़ नहीं लेने का। तो फ्रेंड तभी उन्होंने ठान लिया कि मैं अभी कुछ ऐसा करूंगा कि जहां से मुझे धक्का मार के गिराया गया है ये प्लॉट मैं एक दिन खुद खरीदूंगा फ्रेंड्स। और आप मानेंगे नहीं, उन्होंने उस बात को इतना सीरियस ले लिया कि वो आज जिधर से धक्के मार के निकाले गए थे फ्रेंड्स, उन्हीं उसी प्लॉट उसी पूरे बिल्डिंग में उन्होंने प्लॉट खरीद लिया फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स काफ़ी ज़बरदस्त है। और फ्रेंड्स मतलब और मैं आपको एक बात ख़ास बात और बताऊँ तो फ्रेंड्स ये जो प्राइम बीच प्राइम बीच आप देख रहे हैं जिसमें अक्षय कुमार सर रहते हैं, तो वे इसमें आप सेकंड फ्लोर पे अक्षय सर रहते हैं और उसके ऊपर हम जो हमारे ऋतिक रोशन है, जो कि मतलब क्रिश क्रिश मूवी में देखे होंगे आप ऋतिक रोशन का, उन्हें कौन नहीं जानता। तो फ्रेंड ऋतिक रोशन पहले कहीं और रहते थे और वो अभी अक्षय कुमार सर के घर पे ही उनके से ऊपर वाले फ्लोर पे रहते हैं ऋतिक रोशन सर। और उसी में सर आप आप फेमस डायरेक्टर साजिद नांदियावाला, वो भी फ्रेंड्स इसमें मतलब सेकंड पे रहते हैं अक्षय, फिर उनके फिर ऋतिक रोशन और साजिद नांदियावाला, तीनों इसी फ्लैट में रहते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड ये काफ़ी ज़बरदस्त है कि जो, और आप देख सकते हैं कि अभी जो हमारा बच्चन पांडे मूवी रिलीज़ हुआ उसमें भी साजिद नांदियावाला की मूवी थी, तो काफ़ी ज़बरदस्त गई फ्रेंड। तो और देखिए फ्रेंड आप देख सकते हैं ये बीच के इधर से अक्षय कुमार सर के घर का व्यूज़ है फ्रेंड्स। अभी क्या है, हम अगर इसका मेन एंट्री गेट देखेंगे फ्रेंड तो वो उन्हें उसके लिए हमें पूरा घूम के जाना पड़ेगा, बट मैं आपको सामने से दिखाता हूँ फ्रेंड। देखिए काफ़ी ज़बरदस्त लग रहा है। और फ्रेंड्स आप दे आप अगर चाहे ना, अगर आप इधर सैटरडे और संडे को अगर आते हैं तो फ्रेंड्स अगर आपकी किस्मत अच्छी होगी तो आपको यहाँ पे अक्षय कुमार सर या फिर ऋतिक रोशन सर ज़रूर दिखेंगे। वो ये जो आप दीवार के पीछे गार्डन देख रहे हैं, इस गार्डन में वो वॉकिंग करने आते हैं फ्रेंड्स। तो आप जब सैटरडे संडे को आइएगा, क्या मालूम आप अक्षय सर या फिर ऋतिक रोशन सर से मिल सके। देखिए फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ा काफ़ी बड़ा अपार्टमेंट है, काफ़ी ज़बरदस्त है। बट फ्रेंड्स अभी इसका व्यूज़ मैं आपको यहाँ मतलब बीच साइड से दिखा रहा हूँ, इसलिए पेड़ों से घिरा हुआ है। और इसका अगर और फ्रेंड इसमें खा बस यही है कि इसमें अक्षय कुमार, इसमें अक्षय सर, ऋतिक रोशन सर और साजिद नाडियाडवाला तीनों इसी में रहते हैं फ्रेंड। तो फ्रेंड्स चलिए हमने आपको बीच के साइड से अक्षय सर का अक्षय अक्षय सर, ऋतिक सर और साजिद नाडियाडवाला सर का घर दिखा दिया है। तो फ्रेंड्स चलिए अब इस वीडियो को हम थोड़ा स्क्रॉल करके पूरा बीच का व्यूज़ दिखा देते हैं। देखिए फ्रेंड काफ़ी ज़बरदस्त व्यूज और व्यूज़ का नज़ारा है। और जैसा कि आप देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे जुहू आइसक्रीम स्टॉल्स भी लगे हुए फ्रेंड, काफ़ी ज़्यादा स्टॉल्स लगे हुए। जुहू आइसक्रीम है, पानी पूरी हो गया या फिर गोला हो गया, बहुत कुछ लगे यहाँ पे। देखिए भुट्टा हो गया, बनाना है, पानी पूरी है, मतलब काफ़ी कुछ यहाँ पे स्टॉल्स भी दिए गए। अगर आप आते हैं तो भूख लगता है तो आप खा भी सकते हैं फ्रेंड।
तो रबा है, अब है जो है वो समा है, तुम रह सके ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी। ऐसी जीत अब चाहे जिंदगी।